पर इसके इस sanatandharma के अतिरिक्त जितने भी धर्म हैं उसमें इसकी स्वतंत्रता नहीं है। सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूं इनका नाम जय श्री कृष्णा है। ये कुंडली आई है मुझे जबलपुर मध्य प्रदेश से। ये वही जबलपुर है जहां से नर्मदेश्वर शिवलिंग की प्राप्ति होती है, नर्मदा नदी के गर्भ से, नर्मदा नदी के तलहटी से भगवान स्वयंभू शिवलिंग की प्राप्ति होती है। और उसको प्राप्त करने के बारे में मैंने अभी दो तीन दिन पहले भी बताया था, पर आज जो मुझे पहली बार देख रहे हैं उनको बता दूं, अपने घर में नर्मदेश्वर शिवलिंग की पूजा अवश्य करनी चाहिए। आप बिल्कुल ही उन्हें रख सकते हैं और वो प्राण प्रतिष्ठित ब्रह्म होते हैं, साक्षात ठीक वैसे ही जैसे हमारे घरों में शालिग्राम भगवान की पूजा होती है, शालिग्राम ठाकुर जी की जैसे पूजा होती है, वैसे ही भगवान शिव स्वयंभू शिवलिंग के रूप में हमारे घरों में विराजित हो सकते हैं। अवश्य ही उनकी पूजा दोनों टाइम करनी चाहिए। ये प्राप्त होते हैं नर्मदा नदी से, और प्राप्त करने का नियम है कि आप पहले मल्लाह जो हैं, जो गोताखोर हैं, उनकी पूजा करिए, मतलब उन्हें खुश करिए, उन्हें प्रसन्न करिए दक्षिणा देकर के कुछ भी। और उसके बाद जो जैसा भी वो पत्थर ला करके आपको दे दें, आपके भाग्य में जो मिल जाए, जैसे भी वो शिवलिंग की आकृति हो, <clears throat> वही आपके नर्मदेश्वर शिवलिंग हो जाते हैं। उसमें काट छांट नहीं करनी चाहिए कि नहीं आड़े तिरछे हैं या गोल नहीं है या फिर सफेद हैं या लाल हैं, ऐसा नहीं। आपको उन्होंने जो दे दिया, मल्लाह और गोताखोर ने जो आपको ला करके दे दिया, वही आपको धारण कर लेना चाहिए और उसे ही अपने घर में रख करके उनकी पूजा करनी चाहिए। क्लियर है? <clears throat> इस कुंडली पे आएंगे, पर उससे पहले आपको बताऊंगा मनुस्मृति की बात। भगवान मनु ने अपने आदि ग्रंथ मनुस्मृति में बात कही है। क्या कही है? जो मेरी संतान है, संपूर्ण मानव, जो किसी भी कहीं से भी आता हो, ऐसे कोई वो नहीं है कि वो उस पंथ से आता है, वो उस पंथ से आता है, वो उस धर्म से आता है। संपूर्ण मानव मनु और शतरूपा के वंशज हैं। और जो धर्मशास्त्रों में जो बातें लिखी गई हैं उसके आधार पे, यानी कि श्रुति और स्मृतियों के आधार पे जो व्यक्ति जीवन जीता है, जो व्यक्ति जीवन जीता है वो स्वर्ग आदि भोगों का उपभोग करता है। आपको एक बड़ी अच्छी बात बताता हूं, दो लाइन की बात है। हमारे sanatandharma की विशालता इतनी है और ये इतना ज्यादा उदार मना है कि इसमें कितने ही भाष्य लिखे गए हैं, टीकाकारों ने इस पे टीकाएं लिखी हैं, भाष्यकारों ने इस पे भाष्य लिखे हैं। इनके ग्रंथों पे इनके ग्रंथों पे अगर आदि गुरु शंकराचार्य की बात करें, उन्होंने भी भाष्य लिखा है। रामानुज स्वामी की बात करें, उन्होंने भी भाष्य लिखे हैं। कितने भाष्यकार आपको हमारे इस सनातन पद्धति में मिल जाएंगे जिन्होंने शास्त्र की गरिमा से युक्त होकर के उसका आ, <clears throat> श्रृंगार किया है। पर इसके इस sanatandharma के अतिरिक्त जितने भी धर्म हैं उसमें इसकी स्वतंत्रता नहीं है। वहां कोई भाष्यकार नहीं है, कोई टीकाकार नहीं है, कोई उसका व्याख्या करने वाला नहीं है। वो जैसा लिख दिया बस उसी के कारण वो बंधा हुआ है और इसी के कारण उसके अंदर कट्टरता भरी है। पर हमारे sanatandharma की उदारता इतनी विशाल है कि उसमें सभी लोगों को जगह दी गई है कि आप अपने हिसाब से ईश्वर को परिभाषित कर सकते हैं। पर बाकी के धर्म ग्रंथों की वो उनकी जो जो एक होती जैसे विचार करने की जो शक्ति है वो बहुत ही ज्यादा संकुचित हो गई है। बाकी के धर्मों की बात करता हूं, किसी का नाम नहीं ले रहा। आइए अब आपको मैं इनकी कुंडली पे लेके आता हूं। इनका जन्म उत्तरायण में हुआ है, वसंत ऋतु कृष्ण पक्ष के चतुर्दशी तिथि। भगवान आप जो भी हैं, आपकी कुंडली में चंद्रमा पापग्रह बन रहा है और यहां लग्न में स्थिर राशि का निर्माण हुआ है। कृष्ण चतुर्दशी के चंद्रमा पापक होते हैं और आपका जन्म शनिवार को हुआ है। इस कुंडली के आधार पे सबसे पहले आपको अपने व्यक्तित्व को, अपने मन को, धन आगमन की गति को, धन कमाने के क्षेत्र को और अपने स्वभाव को, अपने बहुत ज्यादा इमोशनल होने को, बहुत ज्यादा दुखी और संतप्त होने को बचाना होगा। बिल्कुल अपने आप पे काम करिए। आप दूसरों की स्त्रियों में व्यक्ति को कई बार मोह हो जाता है, अपने से बड़ी उम्र की महिलाओं से व्यक्ति को प्रेम हो जाता है और दुखी रहने की आदत सी पड़ जाती है। ये दुखी रहने की आदत और भी खराब हो सकती थी या बिगड़ सकती थी जब ये शनि यहीं लग्न में बैठ जाते। लग्न के शनि और लग्न के सूर्य व्यक्ति को थोड़े दुखी बनाते हैं। लग्न से दशम स्थान के सूर्य व्यक्ति को प्रतापी और पुण्यात्मा बनाते हैं और साथ ही साथ व्यक्ति को सरकार से तो सुख मिलता ही है, वो सामा वो सामाजिक होता है। लग्न से नवम भाव में चंद्रमा का प्रभाव बहुत अच्छा होगा क्योंकि उच्च राशि से त्रिकोण में बैठे हैं। लग्न से नवम भाव में बुध का बैठना भी ठीक होगा क्योंकि वो पुण्यात्मा बनाते हैं। लग्न से नवम भाव में शुक्र का बैठना ठीक होगा क्योंकि वो आपको अनुभवी और धार्मिक और शास्त्रज्ञ बनाते हैं। लग्न से नवम भाव में राहु का बैठना ठीक होगा क्योंकि वो प्रत्येक चीज की अभिवृद्धि और कम से कम आपको बूढ़ा करके मारने वाला बना देते हैं। लग्न से द्वितीय भाव में गुरु का बैठना मितभाषी और अच्छे विचारों वाला बनाएगा, परंतु वो आपको कई बार आपके पिता से सुख भी देने के साथ साथ, यहां सूर्य बैठे और गुरु ने सूर्य को देखा है, यह व्यक्ति चरित्रहीन नहीं है, पर शनिवार का प्रभाव और कृष्ण पक्ष के चतुर्दशी का प्रभाव उसको ऐसा करने के लिए कई बार डाल सकता है पचड़े में। इस वजह से ऐसा करने से अपने आप को रोकना होगा। गुरु की स्थिति बहुत अच्छी है, उनकी दृष्टि यहां व्यापारिक हो रही है, गुरु की दृष्टि यहां शनि और मंगल पे है, इस वजह से सरकारी नौकरी मिलते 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 कई बार रह जाती है। जबरदस्त मेहनत करनी होगी अगर सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो, क्योंकि शनि की दृष्टि यहां सूर्य पे है और दशम स्थान में सूर्य सुख भाव के अधिपति होकर के सुख भाव में बैठे हैं। ये सुख भाव, इसका पूरक ये भी सुख भाव है। सुख भाव ये है, इसका पूरक जो होगा वो भी सुख भाव ही होगा। तो सुख भाव के अधिपति सुख भाव में बैठे और सुख भाव को देखे, सुख भाव के अधिपति सुख भाव में बैठे सुख भाव को देखे, तो व्यक्ति को सुख अवश्य मिल जाए। सुख के कारक के द्वारा देखे जाएंगे, गुरु की दृष्टि है। और आपकी कुंडली में यहां चंद्रमा, बुध और शुक्र तीन शुभग्रह एक साथ और उसके साथ राहु बैठेगा तो ये भी शुभग्रह हो जाएगा। मतलब तीन शुभग्रहों के साथ राहु की युति शुभग्रह का प्रभाव देगी। भाग्य भाव में तीन शुभ ग्रहों का प्रभाव व्यक्ति को कुटुंब से, व्यक्ति को धन से, व्यक्ति को भाग्य से, व्यक्ति को सेवा से, व्यक्ति को दार्शनिकता से, व्यक्ति के चिंतन से, व्यक्ति की धार्मिकता, उसके प्रबुद्ध होने का प्रमाण प्रस्तुत करेंगे। यहां एकादशवें भाव के अधिपति धन भाव में यह लाभ योग बनेगा, महाधनी योग भी जागृत होगा। लाभ भाव के अधिपति बारहवें और सप्तम भाव, इस कुंडली के मारक भाव के अधिपति मंगल को देख रहे हैं, जिससे मंगल के मारक प्रभावों में कमजोरी आएगी। तो मारक प्रभाव को जैसे इस कुंडली के लिए मारक प्रभावों में इस वजह से कमी थोड़ी आएगी क्योंकि वो शुभग्रह होकर के देख रहे हैं। पर जरा विचार करिए तो आपकी इनकी कुंडली में बारहवें भाव और द्वितीय सप्तम भाव, ये मारक भाव को किसने देखा? वृषभ लग्न की कुंडली के लिए गुरु बहुत अच्छे भाव के अधिपति नहीं होते हैं, इस वजह से इनका प्रभाव जो है वो कई बार गड़बड़ी भी करेगा। और गुरु की दशा में, महादशा में या मंगल की महादशा में, जब गुरु मंगल कभी भी क्लैश करेंगे दशाओं में, तो आर्थिक क्षति हो सकती है, नुकसान स्वास्थ्य का हो सकता है, स्वास्थ्य पे पैसे खर्च हो सकते हैं, दाम्पत्य में कमजोरी, पत्नी के ऊपर स्वास्थ्य कमजोर हो सकता है, जो दूसरी संतति है उसका ध्यान विकष्ट और कष्ट में जाता है। ये सारी चीजें देखने को मिल जाती हैं। आपकी कुंडली में गुरु का प्रभाव यहां के लिए भी सामान्य है, यहां के लिए भी सामान्य है, यहां के लिए अच्छा है। इस वजह से कम से कम वो आपका चरित्र और आपकी चिंतन और साथ ही साथ सरकारी नौकरी में लाभ, ये सब देगा। शनि की दृष्टि यहां के लिए ठीक है, मतलब अगर देखेंगे तो भाव के आधार पे इस भाव का अधिपति गुरु इन्हें देख रहा है। मंगल जो कि जन्म कुंडली में मारकेश होते हैं और शनि जो इस कुंडली के सर्वाधिक योग कारक ग्रह होते हैं, भाग्य भंग योग लगाए हैं, विषम संख्या की राशि में बैठे हैं, भाग्य भंग योग लगा करके, और जन्म कुंडली में अगर देखें तो गुरु से दृष्ट है भाग्य के अधिपति, भाग्य के कारक से। भाग्य के अधिपति शनि भाग्य के कारक से देखे जा रहे हैं। भाग्य का कारक कौन? गुरु। भाग्य का अधिपति कौन यहां बन रहा है? शनि की राशि, मकर राशि। और जरा सोच के देखिए तो भाग्य भाव में कौन सी राशि बनी? दस नंबर की, जो कहां की राशि है? मूलतया दसवें भाव की। मतलब कर्म क्षेत्र में जो राशि बननी चाहिए थी वो भाग्य भाव में बन गई, और जो धन भाव में राशि बननी चाहिए थी वो लग्न में बन गई। इसका अर्थ होगा कि व्यक्ति का व्यक्तित्व धन और पैतृक संपत्ति के इर्द गिर्द घूमने वाला होगा। स्थिरता से उसके जीवन में सारी चीजें प्राप्त होने वाली होंगी। गुरु कभी कभी उसको व्यापारिक दृष्टिकोण और व्यापारिक प्रतिष्ठान बनाने वाला बना सकते हैं। कहने का अर्थ है मेरा कि अगर जब कभी सरकारी नौकरी न लगे तो आप प्राइवेट सेक्टर में ना जाकर के खुद का व्यापार आरंभ कर सकते हैं। आपकी कुंडली में खुद की नौकरी बहुत अच्छी है। इस कुंडली में चतुर्थ भाव के अधिपति ने चतुर्थ को देखा है, ये बहुत अच्छा होता है। चतुर्थ के कारक शुक्र और गुरु, शुक्र तो नहीं पर गुरु जन्म कुंडली में बहुत अच्छे नहीं बैठे हैं, और इस भाव के अधिपति जन्म कुंडली में धन भाव के अधिपति होकर के बुध धन भाव के अधिपति का नवम भाव में जाना महाधनी योग बनेगा। लाभ भाव के अधिपति का धन में जाना महाधनी योग बनेगा। बारहवें भाव के अधिपति का अष्टम में जाना अष्टमेश से दृष्ट व्यय को संतुलित करेगा और मंगल की दशा विपरीत राजयोग बनाने वाली होगी। पर इस कुंडली के सर्वाधिक योग कारक ग्रह के साथ बारहवें भाव के अधिपति की स्थिति है, इस वजह से व्यक्ति कई बार अपने जन्म स्थान से दूर बड़े नेता, बड़े लोग, बड़ी सिद्धहस्त हस्तियां उससे फायदा और लाभ प्राप्त करने वाला होगा। इसके अतिरिक्त व्यक्ति सामाजिक प्रतिष्ठानों में, क्षेत्र में, जमीन से संबंधित कारोबारों में कारोबार, आ, इसके बाद भारी काम करके गंभीरता से जिसमें मोटा धन आए और मोटा धन जाए वैसा काम कर सकता है। फर्नीचर, बिल्डिंग मटेरियल, जमीन की खरीद बिक्री, कीटनाशक दवाएं, रासायनिक पदार्थ जो होते हैं उससे जुड़ करके कोई भी काम कर सकता है। जंगली इमारती लकड़ियां और कई बार तो यहां ये फल और मसालों का भी काम कर सकते हैं। खाने पीने से संबंधित चीजों का भी कारोबार आसानी से किया जा सकता है। इनका जन्म कृष्ण चतुर्दशी को हुआ है, इस वजह से इमोशनल होंगे। बुद्धिमान कभी कभी कमजोर हो जाता है, बुद्धिमानी कमजोर हो जाती है। धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का नक्षत्र होता है। इस कुंडली का मारक ग्रह और चंद्रमा जन्म कुंडली में मकर राशि में, जिसके ऊपर से अभी साढ़े साती का प्रभाव है। बजरंग बली के हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही प्रत्येक दिन करना चाहिए।
किसी की शिकायत मत करिएगा। शकुनी योग में आप जन्म हुए हैं। शकुनी योग में जन्मे होने से व्यक्ति पीठ पीछे दूसरों की बुराई करता है। शनिवार का दिन Panchang अच्छा नहीं बताता है, दुखी और असंतोषी प्रवृत्ति का बनाता है। कृष्ण पक्ष के चंद्रमा व्यक्ति को हैरेस करने वाला, जबरदस्ती, कटु वचन भाषी, कुदृष्टि और कुपात्र बना देता है। कई बार ऐसी स्थिति जन्म कुंडली के स्वभावों को कठोर और निश्चल नहीं बनने देती है। निर्मलता का अभाव होता है और बुद्धिमानी कई बार गड्ढे में चली जाती है। वैश्य वर्ण और राक्षस गण के हैं, अपने अंदर से राजसिक और तामसिक प्रभावों को कमजोर करिए। जितना ज्यादा हो सके शुद्ध बनिए। समाचार पत्रों में और उनके प्रभाव में बहुत ज्यादा ना आए। जितना ज्यादा हो सके अपने आप को एकांत एकांत और एकांत में रखें। सामाजिक आप हैं पर आपको समाज से कभी भी वैसे नुकसान का योग नहीं है। राजनीति वगैरह का योग आपकी कुंडली में एक तरीके से बन रहा है पर उसका बहुत ज्यादा फायदा नहीं है, क्योंकि वस्तुतः शनि धनु राशि में बैठे हैं, इस भाव को देख रहे हैं, तो ये कई बार राजनीतिक झुकाव या कई बार समाज सेवा, लोगों के लिए कुछ नया करना, और कई बार ये बहुत एक्सट्रीम हो जाए और कई बार बिल्कुल भी ना हो, बीच में नहीं होता, मतलब संतुलन नहीं बनाता। या तो वो बिल्कुल ही एकाकी है या तो बिल्कुल ही सामाजिक है, मध्यस्थ कई बार नहीं होता है। इस वजह से भी कई बार जब शनि की दशा आएगी तो व्यक्ति का आइसोलेट होना बड़ा आसान और सरल हो जाता है। कभी भी किसी पे विश्वास बहुत ज्यादा करने से नुकसान भी होगा। वृषभ लग्न की कुंडली के लिए भाग्य भाव के अधिपति हैं और जन्म कुंडली के दशम चतुर्थ पंचम स्थान को देख रहे हैं। पंचम स्थान पे राहु और शनि की दृष्टि है। पंचम भाव के अधिपति जन्म कुंडली में बुध नवम भाव में और नवम भाव के अधिपति जन्म कुंडली में पंचम भाव को देख रहे हैं। ये अवस्था व्यक्ति को पूर्वजों के आशीर्वाद के कारण, धार्मिक कृत्यों के करने के कारण, रिसर्च, अच्छी चीजों को समझने की कोशिश करना, नए लोगों से मिलना और आरंभ में खूब मित्रता कर लेना, बाद में धीरे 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 कमजोर हो जाना, और यश, कीर्ति, मान, सम्मान, पद, प्रतिष्ठा ये देर से मिलना और कई बार हतोत्साहित करके मिलना, पर पूर्वजों के आशीर्वाद के कारण आपके सारे काम धीरे धीरे बन जाएंगे। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आपकी कुंडली में नवम भाव का अधिपति कम से कम पंचम भाव को देख रहा है और भाग्य का कारक ग्रह गुरु भाग्य के अधिपति को देख रहा है। गुरु मंगल का शिक्षकीय योग व्यक्ति की कन्विंसिंग कैपेसिटी अच्छी होती है, उसको डील करने की क्षमता बड़ी अच्छी भगवान के द्वारा प्राप्त होती है, उसका स्वभाव और उसकी शिक्षा और साथ ही साथ उसकी बुद्धि और उसमें उठने वाले विचार, ये सब सम ही होते हैं। यहाँ पे जन्म कुंडली में भाग्य भाव के जो अधिपति हैं, नवम और दशम भाव के अधिपति, बहुत अच्छी बात है कि भाग्य का कारक भाग्य को देख रहा है। ये मैं तीसरी चौथी बार बोल रहा हूं। यहाँ पे भी गुरु के साथ शनि का योग बहुत अच्छा बना है, यहाँ पे भी सूर्य और बुध का योग बहुत अच्छा बना है। लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में गुरु के संग बैठे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। नवम भाव के अधिपति गुरु और लग्न के अधिपति मंगल, ये दोनों का एक साथ यहां बैठना व्यक्ति को यशोवान, कीर्तिमान और धनवान बनाने के साथ साथ बुद्धिमत्ता से अपने लक्ष्यों का प्राप्त करने वाला बनाएगा। धन भाव का बलवान होना और धन भाव के अधिपति शुक्र का नीच में जाना पर शनि के साथ जो दशम भाव के अधिपति हैं, कई बार प्राइवेट सेक्टर में नौकरी करने के लिए मजबूर भी करते वाल, करने वाले बन रहे हैं। नवांश कुंडली में कर्क राशि का यहां बनना और यहां पे भी सम संख्या की नहीं विषम संख्या की राशि का बनना, सम संख्या की राशि का बनना लग्न में लग्न कुंडली के लिए उतना ज्यादा अच्छा नहीं होता। अगर आप कहें कि किसी भी जातक की कुंडली में, जैसे वो लग्न कुंडली में अगर लग्न एक नंबर का बना तो वो अधिक ज्यादा अच्छा है, पर अगर वो दो नंबर का बना है तो उतना ज्यादा अधिक अच्छा नहीं है। मतलब आप यूं समझें कि अगर कोई भी कुंडली है जिसके आरंभ की का अंक मतलब लग्न में अगर विषम संख्या की राशि बनी है तो वो ज्यादा अच्छी बनी है मजबूती के मामले में, और अगर वो सम संख्या से शुरू होती है तो इसका अर्थ है कि वो थोड़ी उतनी मजबूत या एक्टिव या साहसी नहीं है। तात्पर्य यह है। यहां पे लग्न के अधिपति का अष्टम में जाना और आठ नंबर की राशि में पर अपने इस वजह से पर, पर लग्न पे गुरु की दृष्टि यहां पे दाम्पत्य को अच्छा रखेगी। यहां राहु कर्क के हैं जिसके अधिपति छठवें में बैठे हैं, जिसका अधिपति पंचम में बैठ करके विवाह विलंब की परेशानी दे सकता है। इस कारण से विवाह में कष्ट तो नहीं है पर विवाह विलंब के योग जरूर बन रहे हैं। पत्नी नौकरी करने वाली हो सकती है, आपकी खुद की कुंडली में भी नौकरी के योग हैं, पर मेहनत थोड़ी बढ़ा करके अगर करेंगे तो जल्दी ही फायदा पहुंच सकता है। अभी आपकी कुंडली में दशा बहुत अच्छी नहीं चल रही है। इस कुंडली में दशा दो हज़ार छब्बीस के अक्टूबर से जो उनतीस के फरवरी तक की दशा है उसमें अतिरिक्त सावधानी की आवश्यकता होगी। उसके बाद आपकी कुंडली में शनि की दशा में भाग्योदय होगा। इस कुंडली में रोहिणी नक्षत्र का लग्न बना है जिसके अधिपति चंद्रमा जन्म कुंडली में त्रिकोण में बैठे हैं और गुरु से षडाष्टक में है। इसे सकट योग कहते हैं, जिसके कारण कई बार व्यक्ति के जीवन में अप्रत्याशित नुकसान, कई बार बेवजह की परेशानियां, नुकसान में जाना, आर्थिक क्षति, लोगों में बहुत अच्छा वर्चस्व और प्रभाव स्थापित न कर पाने का दुख, और कई बार अपने बारे में या खुद के बारे में लोग गलतफहमी दिमाग में रख लेते हैं जिसका धुलना बड़ा आसान नहीं होता है। ऐसी अवस्था में व्यक्ति कई बार, ध्यान से समझिए मुझे देखे, ऐसी अवस्था में व्यक्ति कई बार अपनी जेबें नहीं देखता और काम करने के लिए तत्पर होता है। इसके अतिरिक्त कई बार वो अपने अंदर के गुणों को और सद्गुणों को नहीं पहचान पाता। अगर वो पहचान रहा है तो उसके पीछे के दो कारण, गुरु की दृष्टि शनि पे, अष्टम भाव में शनि और मंगल का बैठना व्यक्ति को कई बार बेवजह की परेशानियों में रखने वाला और आ, बेवजह की चीजें जी, जो जीवन में घटनाक्रम होते हैं वो कई बार उटपटांग हरकतें होती रहती हैं, करने चलेंगे कुछ और, हो कुछ और जाएगा। ऐसे शनि मंगल की दशाओं में ये जो चीजें होती हैं वो कई बार, क्योंकि सप्तमेश अष्टमेश के साथ जुड़ रहा है, तो दाम्पत्य में भी थोड़ी कठोरता देखने को मिलती है। दाम्पत्य में ससुराल से भी संबंधों में कई बार कमजोरी मिलती है। पर अगर उस पर पापी भाव के अधिपति गुरु की दृष्टि है तो थोड़ी बहुत सकारात्मक और नकारात्मकता के साथ ये काम आगे बढ़ता जाएगा। विवाह अगर अभी तक नहीं हुआ है तो मैं समझता हूं कि आपकी कुंडली में विवाह के योग अब बन भी रहे हैं। अगले वर्ष के अप्रैल तक विवाह का योग बनेगा। इसके अतिरिक्त उसके बाद भी विवाह का योग है। मैं समझता हूं कि कुंडली इस मामले में तो कमजोर नहीं है। लग्न कुंडली में भी गुरु की दशा जो चल रही है वो एकादशवें भाव के अधिपति हैं, विषम संख्या में बैठे हैं। इस वजह से अब ध्यान से समझिएगा, यहां शनि विषम संख्या में बैठे हैं। अगर शनि सम संख्या की राशि में बैठे होते तो अपने मूल त्रिकोण राशि का फल करते, यानी कि व्यक्ति के करियर को और भी ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट मिलती। यहां गुरु विषम संख्या की राशि में बैठे हैं, इस वजह से वो जन्म कुंडली में धनु राशि का फल नहीं कर रहे हैं, अपनी गौण राशि यानी कि लाभ का परिणाम कर रहे हैं ज्यादा बार। और अभी वो गुरु से शुक्र चलेंगे, अभी जो दोनों ही दशाएं चल रही हैं क्रमशः वो सारी की सारी दशाएं आने वाली विवाह के लिए यथोचित और उत्कृष्ट भी बन रही हैं। लग्न कुंडली में सूर्य जिस नक्षत्र में बैठे हैं उसके आधार पर आपका कई बार भ्रम टूट जाता है, कई बार आप जल्दी ही किसी पे विश्वास कर लेते हैं और घबराहट भी होती है, और कई बार ऐसा भी होता है कि आप किसी भी बारे में किसी भी तथ्य पे जल्दी ही अपनी कोई टिप्पणी कर देते हैं। इस जल्दबाजीपन से आपको नुकसान निश्चित रूप से हो सकता है। चंद्रमा की स्थिति आप में अकुलाहट और घबराहट देती है। मंगल की स्थिति आपकी कुंडली में जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पर आप में कामोत्तेजक भावनाएं और अपनी जिम्मेदारियों को कई बार नहीं समझना और नियम का पालन नहीं करना और अपने हिसाब से अपने विषय का चुनना और अपने हिसाब से काम करना, कई बार उसमें दूसरों को कोई जगह ही ना मिले और इस वजह से कई बार लोग आपके दुश्मन बन जाते हैं। मंगल के बाद जो बुध की स्थिति बन रही उसके आधार पर आपके पास क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, आप जानकार हैं, बुद्धिमान हैं, ज्ञानी हैं, पर वो थोड़े थोड़े कम भी हैं। गुरु की स्थिति जो बन रही है उसके आधार पर उनको बल लगाने की आवश्यकता है, वो बल लगा भी रहे हैं, अपने हिसाब से वक्री हैं, और मैं समझता हूं कि उनको और भी ज्यादा ठीक होने की आवश्यकता थी, जिसको ठीक किया जा सकता है श्री हरि स्तोत्र से और विष्णु सहस्त्रनाम के पाठ से। लगातार इकतालीस दिन तक विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए, मैथुन न करिए, ब्रह्मचर्य का पालन करिए और कम से कम आप शिव पंचाक्षरी मंत्र से भगवान शिव को स्नान कराइए। ये इतना काम होगा। आपकी कुंडली में हमेशा ही आपको पूर्णिमा का व्रत करना चाहिए। वृंदावन के संतजन जो हैं वो पूर्णिमा का व्रत अवश्य करते हैं और उस दिन भगवान शिव के मुकुट पे विराजमान, मुकुट स्वरूप विराजमान चंद्रमा का दर्शन करते हैं, उन्हें खीर का भोग लगाते हैं और केवल रात्रि में खीर ही खाते हैं। ऐसा करना चाहिए। शिव जी की पूजा पूर्णिमा के दिन अवश्य हो और अगर कम से कम ना हो सके तो सत्यनारायण भगवान की कथा भी अवश्य हो जाए। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में बुध के बाद गुरु की बात करी मैंने, आर्द्रा में बैठे हैं राहु जन्म कुंडली में एकादशवें में नहीं है, नवम में है, ठीक है, कम से कम त्रिकोण में बैठे हैं, योग कारक ग्रह की राशि में बैठे हैं, पर उस राशि का अधिपति उसके सन्निकट है, इस वजह से फायदा भी होगा, धार्मिक लाभ मिलता रहेगा। गुरु के बाद शुक्र की जो स्थिति मैं देख रहा हूं उसके आधार पर आपकी कुंडली में कम से कम वो आपको साहसी, निडर और बहुत ज्यादा भोगी नहीं बनाएंगे। पेट का ख्याल निश्चित रूप से रखिएगा, अपने नाभि क्षेत्र का ध्यान अवश्य ही रखना चाहिए। हमारे जो चक्र होते हैं मूलाधार से लेकर के आरंभ तक, ये प्रत्येक देवों से संबंधित होते हैं। इस वजह से कम से कम पंच महादेवों की पूजा अपने नित्य प्रतिदिन के जीवन में अवश्य कर लेना चाहिए। जैसे भगवान सूर्य को अर्घ अवश्य ही देना चाहिए। भगवान सूर्य को अर्घ नहीं दे सके तो क्या किया, भगवान सूर्य को अर्घ देते समय कम से कम नारायणाय नमः, आदित्याय नमः, मरीचय नमः, भानवे नमः, सूर्य के बारह नाम से जो व्यक्ति प्रत्येक दिन सूर्य को अर्घ देता है वो कभी भी श्रीहीन नहीं होता और कभी भी वो स्वर्ग का और बहुत अच्छे लोगों की प्राप्ति होती है। भगवान सूर्य को अर्घ अवश्य दिया करिए। ये इससे आपके पिता के साथ संबंध ही नहीं, क्या नहीं प्राप्त होता है। भगवान सूर्य के बारे में कितने उपनिषदों में और कितने ही ग्रंथों में बड़ी महिमा गाई गई है। वो साक्षात नारायण ही हैं और अपने ही अखिल स्वभाव के कारण विभिन्न रूपों में विराजमान होते हैं। ये इतनी सी बात है। शुक्र के बाद शनि आपकी कुंडली में जिस स्थिति में बैठे हैं उसके आधार पर वो आपके आत्मबल में कमजोरी कभी कभी दे रहे हैं। हालांकि उन्होंने आपको कम से कम नैतिकीय तत्वों से आपको समझदार बनाया है। कभी भी सरकार से नुकसान न हो इसका ध्यान रखना चाहिए। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो जाए, सरकारी कोई भी संस्थान हो जाए, पुलिस केस वगैरह हो जाए, इन सब चक्करों में ना पड़ना पड़े, इसकी कोशिश हमेशा ही करिएगा। इस कुंडली के आधार पे उत्तराषाढ़ा, उत्तरा भाद्रपद और उत्तरा फाल्गुनी, श्रवण, रेवती, रोहिणी और बनेगा इसमें अनुराधा, भरणी, शुक्रवार का दिन, दिशा दक्षिण और पूर्व, अंक पांच, ये सब अच्छे हैं। आपकी कुंडली में विवाह का योग अभी भी चल रहा है। दाम्पत्य कुंडली और कर्म कुंडली कमजोर नहीं है। कर्म अभी एक्टिव नहीं हुआ है क्योंकि केंद्र खाली है, पर आगे बढ़ेगा। और मैं समझता हूं कि अभी आपकी कुंडली में सितंबर से योग अच्छे बनेंगे, पच्चीस के अक्टूबर से योग अच्छा बनेगा, छब्बीस से लेकर के उनतीस तक सावधान रहिएगा। इसके अतिरिक्त मैं आपको अगर आरंभ में लेके आऊं तो आपका जन्म होता है उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ नब्बे में जन्म होता है और उस समय आपको चलती है चंद्रमा, चूंकि धनिष्ठा में थे तो मंगल की दशा, और पंचानवे तक ये आपकी कुंडली में मंगल की दशा चलती है, जो इस कुंडली का मारकेश था और डबल मारक बन रहा था क्योंकि अष्टम भाव के अधिपति से दृष्ट था, लाभ भाव के अधिपति जन्म कुंडली में धन भाव में बैठे थे तो वो तो सुख मिलता रहा, पर यह डबल मारक क्योंकि सप्तमेश होकर के अष्टम में, बारहवें के अधिपति होकर के शनि मंगल राहु केतु के संपर्क में तो नहीं था, पर शनि मंगल का प्रभाव और अष्टमेश से युक्त था या युत था या दृष्ट था, इस वजह से। दूसरी बात है, उसके बाद चल जाती है राहु की दशा, जो कम से कम दो हज़ार तेरह तक आपको खुद को पहचानने का मौका देती है। निश्चित रूप से इसने इस दशा काल में आपको आपकी शिक्षा पद्धति में थोड़े बहुत रुकावट के साथ अपना काम किया है और जितना मेहनत किया है आपने उससे थोड़ा कम दिया है। उसके बाद दो हज़ार तेरह से लेकर के अभी तक चल रही है अभी गुरु की दशा है, जो वृषभ लग्न की कुंडली के लिए बहुत अच्छी नहीं होती है। तो मूलतया अभी आपको बहुत अच्छी दशा मिली ही नहीं है। गुरु के बाद जब शनि की दशा आएगी तब व्यक्ति का उत्थान होगा, पर वो दशा अभी छह साल बाद यानी कि दो हज़ार उनतीस में। इसका अर्थ होगा कि अगर आपकी कुंडली में मैं शनि को देखता हूं तो वो कम से कम एक शुभ ग्रह गुरु से दृष्ट हैं, लेकिन वो भी सप्तम भाव के अधिपति के संग बैठे हैं, भाग्येश होकर के, तो योग बनेगा। इस दौरान ही आपका अनुभव जागेगा। यहां पे भी जन्म कुंडली में योग कारक होते हैं या अच्छे होते हैं, यहां पे भी वो जन्म कुंडली में अच्छे होते हैं और अच्छे बैठे भी हैं, कम से कम त्रिकोण में बैठे हैं। यहां भी नौ नंबर में, यहां भी नौ नंबर में वर्गोत्तम है और मैं समझता हूं कि वो हर जगह अच्छे बन रहे हैं, तो इस कुंडली में शनि की दशा अच्छी जाएगी। बजरंगबली के हनुमान चालीसा का पाठ, मंदिर का दर्शन, पंच महादेवों की पूजा कैसे होगी? सूर्य को अर्घ दिया, मंदिर का दर्शन किया, नारायण खुश हो गए, सूर्य को अर्घ दिया, सूर्य भगवान खुश हो गए। किसी मंदिर का दर्शन कर लिया, शुक्रवार को देवी कवच का पाठ कर लिया तो देवी माता का माता की आराधना हो गई, और कम से कम बुधवार को इक्कीस दुर्वा गणेश जी को अर्पित कर दिए तो गणपति आ, गणेश जी की प्रसन्नता हो गई। तो ऐसे ये चीजें बनती है। हनुमान चालीसा का पाठ वगैरह आपको करना होगा क्योंकि आपकी कुंडली में मकर राशि का निर्माण हो रहा है। ये कुंडली ऐसी है। संतति वगैरह का सुख इस कुंडली में है, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। गुरु आपकी कुंडली में शनि और मंगल को अगर नहीं देखते तो उनकी प्रामाणिकता और भी कमजोर हो जाती, मतलब उनकी शुभ दृष्टि हालांकि नहीं है, पर फिर भी मैं समझता हूं कि ठीक ठाक है, कम से कम एक शुभ ग्रह देख रहा है। भाग्य भाव के प्रभाव की स्थिति अच्छी है, अष्टम भाव ठीक बना है, दशम भाव में दिग्बली ग्रह, एकादशवां भाव जन्म कुंडली में कम से कम ठीक बना, नवम भाव के बाद अष्टम भाव भी जन्म कुंडली में ठीक बना है, पंचम भाव भी ठीक बना है क्योंकि इस राशि के अधिपति कम से कम ठीक है, खराब नहीं है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।